Hey guys welcome to my channel Lina's lifestyle guys आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे बेस मेकअप के बारे में। गाइस आप मार्केट जाते हैं तो आप Foundation किस तरह से लेते हैं? अगर आपको नॉलेज नहीं है, आपको दुकानदार ने या सेलर ने जो भी Foundation दिया, आपने ले लिया। ऐसा नहीं होता है। आप में से कितने लोगों को मालूम है कि हमारी skin tone under skin tone क्या है? अब अंडर टोन क्या है? पहले स्किन के बारे में हम जान लेते हैं, फिर अंडर Skin tone के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूँ। मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ जो आपके Foundation सिलेक्शन में आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। गाइस बेसिक इन्फॉर्मेशन इसलिए क्योंकि हम में से काफी सारे लोगों को Foundation का करेक्ट कलर नहीं पता। हमें से काफी सारे लोगों को ये नहीं पता हमारी Skin tone है क्या। ये जो ऊपर स्किन दिख रही है, ये हमारी Skin tone नहीं है गाइस। जो अंदर होती है, अंडर टिप्स देने वाले हूँ जिसकी हेल्प से आप अपने लिए परफेक्ट मैच Foundation सेलेक्ट कर सकते हैं।
इम्पोर्टेंट टोन
तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर पसंद आए, इंफॉर्मेटिव लगे, आपके लिए यूजफुल हो तो गाइस मेक श्योर सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना।
जब आप
मार्केट जाते हैं अपने लिए Foundation खरीदने, तो जिस स्टोर में आप जा रहे हैं वहां सेल्स बॉय या सेल्स गर्ल आपके लिए कुछ Foundation ट्राई करने को देते हैं। आपके चिक्स पे या फिर आपके आर्म्स पे या फिर आपके नेक पे लगा के आपको ट्राई करने के लिए देते हैं। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि ये Skin tone के लिए हमारे लिए मैच करेगा या नहीं? सबसे पहले हम अपनी Skin tone को समझ लेते हैं, हम किस Skin tone के। गाइज मैं आपको मोटे मोटे तौर पे बताऊं, क्योंकि मैं ज्यादा डीप स्टडी नहीं करूंगी आपको बहुत, क्योंकि हमें से काफी सारे लोग हैं जो डीपली नहीं समझ पाते। मैं आपको बहुत मोटे तौर पे बताना चाहती हूँ कि Foundation किस तरह से हम सेलेक्ट करते हैं। पहले हम जान लेते हैं हमारी अंडरटोन क्या है। अंडरटोन किस कितने टाइप की टोन होती है। Tone, second warm tone and the third is cool tone. तो गाइज इंडिया में, हम इंडिया की बात करेंगे, बाहर की नहीं। हम इंडियंस हंड्रेड में से एटी परसेंट वार्म टोन के होते हैं। गाइज मैं भी वार्म टोन की हूँ। वार्म टोन में कुछ बेसिक कलर्स आते हैं, Yellow है, पिंक है, Red है। अंडरटोन होती क्या है, पहला सवाल। अंडरटोन हमारी स्किन की जो अंदर काफी सारी लेयर्स होती हैं गाइस। अंडरटोन जो होती है वो रिफ्लेक्शन होती है, हमारे स्किन के जो अंदर लेयर होती है वो येलोइश कलर की होती है, तो हम Yellow अंडरटोन के हैं। पिंकिश ग्लो देती है तो हम पिंक अंडरटोन के हैं। रेडिश ग्लो देती है तो हम रेडिश अंडरटोन के हैं। ब्लूइश अंडरटोन के लोग भी होते हैं गाइस। Red बहुत ही कॉमन है इंडिया में, Yellow बहुत ही कॉमन है। मैं Yellow अंडरटोन की हूँ, सो मुझे अपना कलर पता है मैं किस अंडरटोन की हूँ। ये जो होते हैं एटी परसेंट अंडरटोन के, वार्म अंडरटोन के होते हैं। तो हमें ज्यादा डीप स्टडी नहीं करनी है, हमें जानना है कि अंडरटोन, वार्म अंडरटोन में कौन कौन से कलर आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं वार्म अंडरटोन की हूँ, मुझे Yellow बेस का जो Yellow रिफ्लेक्शन के Foundation होते हैं वो मेरे Skin tone को परफेक्टली मैच करते हैं। अगर आप देखेंगे धूप, बहुत ही सिंपल टिप बताती हूँ मैं गाइस, अगर आप धूप में जाएंगे डायरेक्ट सनलाइट में और अपने आप को देखेंगे ना ध्यान से मिरर में, तो आपकी जो स्किन रिफ्लेक्ट करेगी लाइट, ठीक है, वो पिंक भी कर सकती है, Red भी कर सकती है, Yellow भी कर सकती है। अगर Yellow है तो आप Yellow अंडरटोन के हैं, अगर आप पिंक के जरिए तो पिंक वार्म अंडरटोन के हैं। इस तरह से आप अपने अंडरटोन इजीली पता कर सकते हैं, बहुत इजी है। सबका स्किन कलर गाइस अलग होता है, हम वार्म है इसका मतलब ये नहीं सबको Yellow अंडरटोन के Foundation मैच करेंगे। मुझे Yellow करते हैं, जरूरी नहीं है आपको भी Yellow अंडरटोन के मैच करेंगे। सो, मैं आपको बहुत ही इजी मेथड बनाने वाली हूँ गाइस। मेरे पास कुछ Foundation है जो मैं आपको बताऊंगी किस तरह से आपने चेक करना है। मैंने बेसिक मेकअप नहीं किया है गाइस बिल्कुल भी, आज मैं आपको लगा के निकालू वरना आपको पता नहीं चलेगा। आपको अपना शेड पता करना है, इससे अच्छा मेथड कहीं नहीं मिलेगा गाइस। सी आप शॉप पर भी इस तरह से चेक कर सकते हो। देखिए सबके शेड्स अलग अलग रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। सो गाइस देखिए ये थो बहुत ज्यादा लाइट है, वाइट कलर शेड दे रहा है, ये थोड़ा सा मेरी स्किन को मैच कर रहा है, ये भी वाइट टोन है और वाइट रिफ्लेक्ट कर रही लाइट, और ये थोड़ा सा डार्क है, ये वाला मेरे Skin tone से वन शेड कम है। सो गाइज अब मैं आपको बता देती हूँ कलर्स के बारे में। ये जो वाइट कलर है जो ज्यादा मेरी स्किन से बहुत ज्यादा लाइट है, ये थोड़ी देर में ऑक्सीडाइज होके ब्लैक होने लगेगा। ये जो शेड है ये वाला और ये ऑलमोस्ट मेरी स्किन से मैच कर रहा है, लेकिन ये मैं लगाती हूँ अगर मैचिंग का तो ये थोड़ी देर में काला पड़ जाएगा, एक या आधे घंटे में आपका जो बेस है Foundation है वो रिएक्ट करने लगता है। अब सवाल आता है इसका, ये मेरी Skin tone से वन शेड कम है गाइस, ये मेरे लिए बेस्ट है क्योंकि ये थोड़ी देर में ऑक्सीडाइज होके मेरे Skin tone के रंग में आ जाएगा। तो मैं बेसिक नेचुरल लुक चाहती हूँ तो मुझे ये वाला अप्लाई करना है, और मैं चाहती हूँ बहुत ज्यादा लाइट करे मेरा फेस तो मुझे ये अप्लाई करना पड़ेगा इसमें, लेकिन एक शेड और मिक्स करना पड़ेगा। थोड़ी देर में देखना आप, ये थोड़ी देर में ये मैच करेगा मेरी Skin tone से, क्योंकि सो ये थी इंफॉर्मेशन Foundation सेलेक्ट करने की गाइस। अब मैं आपको बता दूं इंडिया में कूल अंडरटोन के लोग हैं उनके लिए, कूल अंडरटोन के जो लोग हैं उनके लिए शेड मैं आपको बता, पहले मैंने आपको वार्म अंडरटोन के कलर बताए लाइक Yellow, पिंक, Red.
और orange yellow orangish yellow colour होता है। ये वार्म अंडरटोन के लिए अच्छे माने जाते हैं। हम कूल अंडरटोन पे। कूल अंडर Red है, पिंक है, ब्लू है, ये तीन शेड कूल अंडरटोन में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, Red जो शेड है वो वार्म और कूल दोनों के लिए ही जाता है। इंडिया में most of the people cool नहीं वार्म टोन के हैं, लेकिन ये अकेला ऐसा कलर है जो वार्म अंडरटोन और कूल अंडरटोन दोनों के लिए अच्छी तरह मैच करता है। मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में मेरा वार्म अंडरटोन है, सो मेरे लिए येलोइश कलर बेस्ट होता है क्योंकि मैं Yellow थोड़ी सी Yellow अंडरटोन की हूँ, Yellow वार्म अंडरटोन की हूँ। अब मैं आपको ये कलर अप्लाई करके दिखाती हूँ।
तो गाइस स्किन।
अपने मैंने यूज किया है हुडा ब्यूटी का शेड नंबर टू है। ये मेरे मेरी स्किन को परफेक्टली मैच करता है, इसीलिए ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। मैं एक और बाय करने वाली हूँ। ये yellowish under yellow warm undertone का है जो मेरी स्किन का कलर है। सो, आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग, आई होप आपको वीडियो अच्छी तरह समझ में आया होगा। अब आप अपने लिए सिलेक्शन करने से पहले ये जरूर जान लेंगे कि आपका Skin tone है कैसा। सो गाइज बहुत ही सिंपल टिप्स है, बेसिक लैंग्वेज में मैंने समझाया है। आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। जब कभी भी आप Foundation अप्लाई करते हैं, मेक श्योर Foundation के बाद उसे सेट जरूर करें। सेट करने से आपका Foundation लॉन्ग लास्टिंग रहता है। सो गाइज आई होप आपको ये मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कोई भी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है या कोई बेसिक मेकअप के बारे में इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल के जरूर बताएं। मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगी। Till then bye bye, take care.